Hello guys, welcome to my YouTube channel info safety. Guys, हम इस वीडियो में बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ fire के। क्लासिफिकेशन ऑफ fire क्या होता है? एक्चुअली India में किसी भी इंडस्ट्रियल में जाइए, आपको पांच प्रकार का fire मिलता है, A B C D E. A class के fire में क्या होता है, बी क्लास के fire में क्या होता है, सी क्लास में क्या होता है। तो ए क्लास के fire में सॉलिड fire आता है, बी क्लास में लिक्विड आता है, सी क्लास में गैस आता है, डी क्लास में मेटल आता है और ई में इलेक्ट्रिकल fire आता है। इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे मेथड्स के बारे में बात करेंगे जो एक बार इस मेथड को आप यूज़ कर लेंगे तो लाइफ टाइम तक आपको ये कभी भी नहीं भूलेगा कि एक क्लास का कौन सा fire होता है, बी क्लास में कौन सा fire होता है। आइए हम देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। ये हो गया क्लासेस और ये हो गया मटेरियल, बर्निंग मटेरियल। क्लासेस क्या होते हैं? A B C D E, ये पांच क्लासेस होते हैं। और ये मटेरियल क्या क्या मटेरियल, बर्निंग मटेरियल क्या होता है? ए क्लास में सॉलिड होता है, बी क्लास में लिक्विड होता है, सी क्लास में गैस होता है, डी क्लास में मेटल होता है और ई क्लास में इलेक्ट्रिकल fire होता है, जैसे कि शॉर्ट सर्किट। आइए हम देखते हैं ए क्लासेस में कौन कौन सा fire होता है, बर्निंग मटेरियल क्या क्या होता है। Wood, paper, rubber, cloth, plastics, ये बर्निंग मटेरियल होता है। जब कभी भी wood, paper, rubber, plastic, cloth में अगर fire हो जाता है तो आप समझिएगा कि ए क्लास का fire है। आइए हम बात करते हैं बी क्लास के fire के बारे में। बी क्लास fire में क्या क्या होता है? बी क्लास में लिक्विड fire आता है, जो भी लिक्विड सॉल्वेंट हो या लिक्विड हो, इसमें क्या क्या होता है? हाइड्रोकार्बन और अल्कोहल बेस्ड जो भी लिक्विड हो या सॉल्वेंट हो, इसमें अगर fire हो जाता है तो वो fire हमारा बी क्लास का fire कहलाता है। नेक्स्ट आता है सी क्लास का fire. सी क्लास fire को हम क्या बोलते हैं? गैस fire बोलते हैं। गैस जो भी जब कभी भी गैस में fire हो जाता है, जैसे कि एलपीजी गैस में fire हो गया, एच टू ओ में हो गया, ओ टू में हो गया, एसिटिलीन गैस में हो गया, तो हम कौन सा क्लास का fire समझेंगे? ये सी क्लास का fire मानेंगे। नेक्स्ट हमारा है डी क्लास का fire. नेक्स्ट हमारा है डी क्लास का fire. D class fire metal fire को बोलते हैं। जैसे मेटल का नाम है सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, ये सब मेटल्स हैं। इस मेटल्स में अगर जो भी fire हो जाता है तो हम कौन सा क्लास का, डी क्लास का fire समझेंगे। डी क्लास का fire जो मेटल fire बोलते हैं। अब हम बात करते हैं ई क्लास fire में। ई क्लास fire में क्या होता है? इलेक्ट्रिकल fire आता है। इलेक्ट्रिकल fire जब कभी भी शॉर्ट सर्किट होता है इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स में, एप्लीकेंस में, इलेक्ट्रिकल सामान में जब भी fire होता है, वो कौन सा fire होता है? वो ई क्लास का fire होता है। E class, E for electrical, simple सा है। इलेक्ट्रिकल fire को हम ई क्लास का fire बोलते हैं।
आइए हम बताते हैं, एक बार जब आप वीडियो को देख लेंगे तो आपको पूरा क्लासिफिकेशन ऑफ fire का थ्योरी पूरा समझ में आ जाएगा। एक ह्यूमन बॉडी के ऊपर हम आपको क्ला, ये क्लासिफिकेशन ऑफ fire का एक्सप्लेनेशन करेंगे। आइए देखते हैं, ह्यूमन बॉडी को हम चार पार्ट में डिवाइड करेंगे, ए बी सी डी, चार पार्ट में डिवाइड करेंगे, जो बहुत ही इजी मेथड्स है। आइए देखते हैं। फर्स्ट पार्ट हुआ हमारा A section, section A, second हुआ सेक्शन बी, थर्ड हुआ सेक्शन सी एंड फोर हुआ सेक्शन डी। ये चार पार्ट में हम डिवाइड कर दिए हैं। सेक्शन ए की बात करेंगे, सेक्शन ए में आता है हमारा पैर। पैर में हम क्या पहनते हैं? शू पहनते हैं। शू, शू रहता है, स्लीपर रहता है। वो शू और स्लीपर किससे रहता है, उसमें क्या क्या कंटेनिंग मटेरियल रहता है? शू किसका बना रहता है? रबर का होता है, प्लास्टिक्स का होता है, कपड़ा भी रहता है उसमें, वुड भी रहता है कभी-कभी। तो ये सब कौन सा क्लास में fire में आता है? ए क्लास में यही आता है ना। ए क्लास में रबड़ आता है, वुड आता है, पेपर आता है। ये तो हम इसको सिंपली ए क्लास का fire बोल सकते हैं। बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं? ईजिली बोल सकते हैं, क्योंकि ए क्लास के fire में रबड़, पेपर, वुड, प्लास्टिक्स ये आता है। सेकंड सेक्शन है बी सेक्शन। बी सेक्शन को हम पेट में डिवाइड किए हैं। बी सेक्शन में हमारा पेट आता है। बी सेक्शन में हमारा पेट आता है। पेट में क्या होता है एक्चुअली, जो भी हम लिक्विड फॉर्म में खाते हैं, पीते हैं, ड्रिंक पानी पीते हैं, नहीं तो कुछ भी ड्रिंक करते हैं, वो लिक्विड फॉर्म में आ जाता है। लिक्विड क्या है, वो हमारे पेट में आके स्टोर, एक टैंक में स्टोर हो जाता है। बी क्लास में लिक्विड रहता है। और आपका बी क्लास में कौन सा fire होता है? लिक्विड fire होता है। तो सिंपल सा उसको हम पेट को बी बोल सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं सी क्लास में। सी क्लास में कौन सा आता है? गैस आता है। सी क्लास को हम नोज दे दिए, नोज और माउथ। नोज से, नाक से हम क्या करते हैं? सांस लेते हैं, सांस छोड़ते हैं। सांस क्या है? एयर है। एयर क्या है? गैस है। तो सी सेक्शन को हम गैस में बोलते हैं। सी सेक्शन को क्या बोलेंगे? गैस बोलेंगे। नेक्स्ट आता है डी सेक्शन। डी सेक्शन को हम हेड बोलते हैं, हेड में दे दिए हैं, डिवाइड कर दिए हैं। डी सेक्शन को हम सर दे दिए हैं, सर में को डी सेक्शन बोलते हैं। सर कैसा रहता है? बहुत हार्ड रहता है ना। हार्ड बोले तो मेटल, मेटल, मेटल का क्या बोलते हैं हम? डी क्लास का fire बोलते हैं। इसलिए हम हेड को आप मेटल समझिए, हेड को मेटल समझिए, जैसे कि डी क्लास का fire होता है।
यहाँ पे तो आपको हो गया A B C D, A पढ़ लिए, बी पढ़ लिए, सी डी, डी आपको मालूम हो गया। ई को एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। ई को E for electrical, E for electrical हम इसको सेपरेट स्टडी करते हैं। ये तो आपको फर्स्ट पार्ट में आ गया। फर्स्ट पार्ट में आपको पैर से लीजिए। सेकंड पार्ट आपका क्या हो गया, बी सेक्शन हो गया पेट, सी सेक्शन हो गया नोज, एयर सेक्शन हो गया, डी हो गया हार्ड सेक्शन। हार्ड सेक्शन बोले तो मेटल। सॉलिड में शू आता है। शू हमारा क्या क्या कंटेनिंग, शू हुआ, स्लीपर हुआ, इसमें क्या क्या मिलकर बना रहता है, रबर, क्लॉथेस, पेपर्स, वुड, ये जो भी आता है वो हमारा ए क्लास का सॉलिड रहता है। ए क्लास में आपको समझ में आ गया ना, ए क्लास का fire में सॉलिड fire होता है, उसमें क्या क्या मटेरियल रहता है, रबड़, पे, पेपर्स, वुड, क्लॉथेस, प्लास्टिक्स, ऐसा रहे तो हम ए क्लास का fire बोलेंगे। नेक्स्ट आता है बी क्लास। बी क्लास को हम किसको दिए हैं, पेट को दिए हैं, स्टोमक। स्टमक में क्या होता है, लिक्विड स्टोर रहता है, पूरा लिक्विड रहता है। तो बी क्लास को कौन सा fire हो गया, लिक्विड fire हो गया। देन हम सी क्लास को गैस fire बोलते हैं। गैस माउथ और नोज को बोलते हैं, नोज से इसका कंटेनिंग है। अब नाक से मुंह से क्या सांस लेते हैं, सांस छोड़ते हैं, सांस क्या है, एयर है, एयर क्या है, गैस है। तो सी सेक्शन को क्या बोलते हैं, गैस बोलते हैं। देन डी सेक्शन में आइए। डी सेक्शन में मेटल होता है। मेटल को क्या दिए हम, हेड दे दिए हैं। सर को क्या होता है, सर बहुत टाइट रहता है, इसलिए मेटल क्या रहता है, टाइट रहता है, इसलिए टाइट हार्ड है तो हम इसको हेड बोलते हैं। और मेटल भी हमारा बहुत टाइट रहता है, इसलिए हम हेड दे दिए, हेड को डी सेक्शन में दे दिए हैं। सेक्शन ए पैर को दिए हैं, सेक्शन बी पेट को दिए हैं, सेक्शन सी नोज माउथ को दिए हैं, एंड सेक्शन डी हेड को, सर को दे दिए हैं। अभी समझ में आ जाएगा ना, ए क्लास सॉलिड हो गया, बी क्लास लिक्विड हो गया, सी क्लास गैस हो गया, डी क्लास मेटल हो गया। आइए एक बार हम रिपीट कर लेते हैं। ए क्लास सॉलिड, सॉलिड बोले तो सू, सू को समझ जाती है, सू पैर, इसे आपको समझ जाइए। बी क्लास लिक्विड हो गया, इसको स्टोमक्स में इसका रेफरेंस है। सी क्लास का रेफरेंस किससे है, नो से है। डी क्लास का रेफरेंस कैसे है, हेड से है, मेटल से है। इस तरह से हम आपको एक सिनेरियो में पूरा क्लासिफिकेशन ऑफ fire समझा दिए। देन आप
गाइज हमारे channel को सपोर्ट करने के लिए रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे channel को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। Guys health and safety related आपके पास कोई भी क्वेश्चन या सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट जरूर करें, साथ ही साथ लाइक बटन को दबाना ना भूलें। And thanks for watching my video.